आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही tasty और Healthy recipe जो बच्चों से लेकर के बूढ़ों तक सभी के लिए बहुत ही Healthy है। और जब भी मन करे कुछ चटपटा खाने का तो आप इसे बना सकते हैं। और सबसे अच्छी बात, आप इसे lunch में, breakfast में, dinner में कभी भी बना सकते हैं। एक complete meal है ये। बहुत सारी वेजीज़ हैं इसमें और बाकी चीज़ जो इसे बहुत न्यूट्रिशियस बनाती है। और जो बच्चे सब्जियां खाने से मुंह चिढ़ाते हैं वो भी कटोरी चम्मच सब चाट चाट कर इसे खाएंगे। और एक बार बना लिया तो हर दूसरे दिन इसी की डिमांड होने वाली है। तो रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ Like कर दीजिएगा, चैनल को subscribe कर दीजिएगा। सबसे पहले कुकर में डालेंगे हम यहाँ पे आलू। एक आलू लिया है मैंने बड़ा वाला, उसको इस तरह से मोटा-मोटा काट लिया है। और एक ही मीडियम साइज़ की गाजर ली है, उसे भी मैंने बड़ा-बड़ा काट लिया है। और ये ली है मैंने कॉर्न्स, अभी कॉर्न्स का सीज़न चल रहा है, मतलब भुट्टा, तो ये कच्चा भुट्टा ही है। और ये ले रही हूँ मैं चुकंदर, बहुत Healthy होती है, ये पता है आपको, खून बनाने का काम करती है। तो ये सब मैंने इसमें डाल दिए हैं। और इसमें डालेंगे चार कप पानी। सब्जियां आप अपनी पसंद से कोई सी भी ले सकते हैं, गोभी डाल सकते हैं आप इसमें, पत्ता गोभी डाल सकते हैं और जो आपको पसंद है बीन्स भी डाल सकते हैं वो। और अब इसमें डालेंगे नमक एक चम्मच और इसे उबलने देंगे पहले। तो दूसरा काम कर लेते हैं, इसका मसाला बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं देसी घी में बना रही हूँ, आप तेल में बना सकते हैं। तीन बड़े चम्मच देसी घी डाला है मैंने। और गर्म होने पे इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और एक चम्मच इसमें सरसों के दाने डालेंगे, यानी कि राई, और इसे चटकने देंगे अच्छे से। और अब इसमें डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक बारीक काटें इसको, जल्दी से फ्राई हो जाएगा। यहाँ प्याज को अच्छे से फ्राई करना है, यानी कि जब तक वो हल्का गुलाबी नहीं हो जाता तब तक हमें इसे फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं प्याज फ्राई हो चुका है, गुलाबी हो गया है। तो यहाँ पे मैं कुटा हुआ अदरक और लहसुन डाल रही हूँ, दो बड़े चम्मच। इसे भी इसके साथ फ्राई कर लेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे, खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। और अब इसमें डाल रही हूँ मैं दो कटी हुई हरी मिर्च, अगर तीखी है तो कम डाल लीजिएगा, ये तीखी वाली नहीं है। और अब इसको हम फ्राई कर लेंगे हल्का सा। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो यहाँ आप हींग डाल करके अदरक और मिर्ची डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये देखिए फ्राई हो चुकी है मिर्ची। तो इसमें बेसिक से मसाले डाल देंगे कुछ, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ मैं। और अब इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे ताकि ये मसाले अच्छे से भुन जाएं। ज़्यादा नहीं पकाना है, मसाले जल जाएंगे नहीं तो। और अब इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। तो यहाँ मैंने दो टमाटर लेकर के उन्हें मिक्सी में चला के पेस्ट बना लिया था। साथ ही में मैंने एक लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च इसके साथ पीस ली थी ताकि कलर अच्छा आ जाए। और बस इसे चला लेंगे और टमाटर को हमें पकाना है अच्छे से। साथ में डाल देंगे नमक ताकि टमाटर जल्दी पक जाए। हमने नमक कुकर में सब्जियों को पकाते वक्त भी डाला है, तो आप ध्यान से यहाँ नमक डालें।
और अब मैंने इसमें डाले हैं चौथाई कप फ्रोज़न मटर और थोड़ी सी शिमला मिर्च। ये क्लिप मिस हो गई थी वीडियो थोड़ा सा, क्योंकि किसी का कॉल आ गया था तो ये मिस हो गई। और इसमें डाल रही हूँ मैं चौथाई चम्मच काली मिर्च और एक चम्मच डाल रही हूँ ये सीक्रेट मसाला यानी कि पाव भाजी मसाला। क्योंकि बच्चे जो हैं सब्जियाँ खाने में नाक बहुत सिकोड़ते हैं, लेकिन अगर पाव भाजी का टेस्ट आ जाएगा इसमें तो सब्जियों में तो बहुत मज़े लेके खाएंगे, चाट चाट कर खाएंगे। तो बस देखिए ये पक चुका है, इसको ढक देते हैं, एक दो मिनट के लिए इसे पका लेंगे ताकि अच्छे से ये पक जाए मसाला। और ये देखिए दो मिनट बाद मसाला अच्छे से पक चुका है, तेल छोड़ दिया है इसने। तो अब बस इसे रख देंगे साइड में और देख लेते हैं, कुकर चेक कर लेंगे, लेकिन उससे पहले एक काम कर लेते हैं। ये मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ दो छोटे चम्मच देसी घी और इसमें डालेंगे हम दलिया, जो कि आज की रेसिपी का मेन इंग्रेडिएंट है। और आप सभी जानते हैं ये कितना हेल्दी होता है। इसमें काफ़ी मात्रा में फाइबर होता है, प्रोटीन होता है, कैल्शियम भी होता है और मिनरल्स भी होते हैं काफ़ी। और ये ब्रोकन व्हीट कहा जाता है इसको। गेहूं का आटा तो हम सभी खाते हैं, लेकिन गेहूं का दलिया और भी ज़्यादा हेल्दी होता है। तो देखिए इसे मैंने लो फ्लेम पे सेक लिया है अच्छे से, हल्का सा ब्राउन होने तक। और आप देख सकते हैं ये हो चुका है, तो इसे हटा लेते हैं। तो देखिए पानी भी बॉईल हो चुका है, तो ये जो हमने दलिया सेका था ये इसमें डाल देंगे। पूरा एक कप है, ऊपर तक भर के लिया है मैंने, और इसमें मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से। दलिए में काफ़ी मात्रा में फाइबर होता है, इसलिए बहुत जल्दी पच जाता है और इसमें कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो कि हमें पूरा दिन एनर्जी से भरे रखते हैं। तो अगर आप इसे breakfast में बनाते हैं तो आपका पेट काफ़ी देर तक भरा रहेगा, आपको भूख का पता नहीं चलेगा। और इसको तीन सीटी लगाने तक हम पका लेंगे। तो आप देख रहे हैं ये तीन सीटी बाद मैंने लिड हटाई है, तो ये पक चुका है और सब्जियां भी अच्छे से गल चुकी हैं। तो इसलिए मैं हल्के से ही हिला रही हूँ ताकि सब्जियाँ टूटे नहीं, अलग-अलग नज़र आएँ। तो अब जो हमने तड़का बनाया था यानी जो मसाला तैयार किया था वो इसमें डाल देंगे। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है मसाला और खुशबू बहुत ही अच्छी आती है क्योंकि हमने इसमें पाव भाजी मसाला डाला है और मसाला डालने से इसका फ्लेवर ही चेंज हो जाता है। और ये जो हमारी रेसिपी है यानी कि दलिया है, बहुत ही tasty गज़ब का स्वाद देता है। तो इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे पहले। तो आप देख रहे हैं दाना कितना खिला खिला हुआ है। अगर आप इसको ऐसे ही खाना पसंद करते हैं तो ऐसे ही सर्व कर लीजिए। मुझे थोड़ा पतला पतला पसंद है तो मैं इसमें थोड़ा पानी और डालूंगी। देखिए कितनी सब्जियां बिल्कुल अलग-अलग नज़र आ रही हैं और खिला खिला नज़र आ रहा है। तो यहाँ मैंने जो पैन था जिसमें मसाला बनाया था उसी में एक कप पानी गर्म कर लिया है। गर्म पानी ही डालें, ऊपर से ठंडा नहीं डालें।
और इसको मिक्स कर लेंगे, क्योंकि दलिया है जो धीरे-धीरे पानी को सोखता जाता है और ये धीरे-धीरे वापस गाढ़ा होता जाएगा, इसलिए मैंने एक कप पानी और डाला है। अगर आप खिला-खिला खाना पसंद करते हैं तो वैसे ही खा सकते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया, कितना गज़ब का बना है। एक एक चीज़ अलग नज़र आ रही है। बहुत सारी वेजिटेबल्स हैं, बहुत ही tasty हैं। दो मिनट के लिए मैंने इसे फिर से पका लिया है ताकि वो पानी अच्छे से पक जाए। और चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। इस गज़ब से नाश्ते को या lunch को या dinner को, जो भी खाना चाहें आप, जिसमें भी इसको। तो गर्मा गर्म सर्व करें इसे। आज जो ये रेसिपी बनाई है, आप एक बार इसे बना लेंगे ना तो बचेगी नहीं। एक बार बनाने के बाद सब उंगलियां चाट चाट के इसे खा जाएंगे, क्योंकि है ही इतनी tasty. और पाव भाजी मसाला डालने से तो गज़ब का टेस्ट आया है इसमें। और ऊपर से डालेंगे दो चम्मच देसी घी, जिससे इसकी जो टेस्ट है और हेल्थ है वो भी बढ़ जाए। देसी घी healthy ही होता है। और ये देखिए कितना tasty है, कितना गज़ब का लग रहा है। मुंह में आ गया होगा पानी आपके ज़रूर। तो इसे सर्व कीजिए, गर्मा गर्म खाइए, एंजॉय कीजिए। और रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ Like कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो देख सकते हैं आप कितना गज़ब का लग रहा है, कितना tasty लग रहा है। तो एंजॉय कीजिए इस नाश्ते को।